Redmi Note 4 के लिए Spark OS का जो कि ये बिल्ड अभी हमें 12.6 देखने को मिल रहा है। लास्ट जब मैं रिव्यू किया था वो था 12.2 का ऑफिशियल बिल्ड का, ये अनऑफिशियल बिल्ड है। लास्ट शायद 12.2 के बाद आया भी नहीं था ऑफिशियल, तो ये एक अनऑफिशियल आया 12.6 का था वो। हाँ, 12.2 के बाद अब जो भी यहाँ पे चेंजेस या हमें कुछ न्यू फीचर जो इसके अंदर भी मिलते हैं उन सभी के बारे में आपको बताऊंगा और इसके अंदर में क्या कुछ मिलता है, क्या कुछ वर्किंग है, क्या बग्स हैं एंड सभी के बारे में बताने वाला हूँ। इंस्टॉलेशन हालांकि पहले का ही रहेगा तो वो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। फिलहाल इसके अंदर या फिर बीच में जो आए थे उन सभी में क्या क्या चेंजेस हुए हैं तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। जैसा कि ये Spark OS का 12.6 है, साहिल की तरफ से आता है, साहिल मेंटेनर हैं एंड Android वर्जन 12L हमें उसे मिलता है इसके अंदर में। बाकी अगर हम सिक्योरिटी पैच की बात करें तो अगस्त 2022 का सिक्योरिटी पैच है। कर्नल आपको इसके अंदर फ्यूज़न का मिल जाता है। पहले उस टाइम पे तोवत ब्रदर्स का देखने को मिलता था ऑफिशियल बाले में अगर हम बात करें तो। यहाँ पे वैसे network and and traffic, network and internet के अंदर में आपका जो हॉटस्पॉट है काम कर रहा है, इसमें आपको दिक्कत नहीं होगी। कनेक्टेड डिवाइस के अंदर हमारा जो कास्ट है ये भी बिल्कुल ऐसे तरीके से काम कर रहा है, तो कास्ट भी यहाँ पे वर्किंग रहने वाला है इसके अंदर में। उसी तरीके से अगर हम यहाँ पे चलते इसके फायरवर्क्स के अंदर में तो यहाँ पे जो है थीम में सबसे पहले आपको दिखा दूँ कि यहाँ पे मोनेट वाला जो सेक्शन है सिमिलर बिल्कुल सेम टू सेम मिल जाता है। बाकी हेडलाइन बॉडी फॉन्ट्स भी सेम मिल जाता है, आइकन पैक भी आपको सिमिलर मिल जाएगा। हाँ, सिग्नल आइकन में ज़रूर यहाँ पे कुछ लेटेस्ट सिग्नल आइकन स्टाइल देखने को मिलने वाले इसके अंदर में। बाकी फिर वाईफाई आइकन स्टाइल आपका सिमिलर ही रहेगा, आइकन सेव भी है, तो यहाँ ऐसा कोई चेंज नहीं मिलता। नेविगेशन बार इन डिस्प्ले अगर आप यूज़ करते हो फिर यहाँ से स्टाइल आप चेंज कर पाओगे, तो ये चीज़ आपको मिलता है पहले की तरह। बाकी ये सेटिंग्स यूआई वाले का थोड़ा सा नेम चेंज हुआ है, बाकी आपका ये यूआई सेटिंग मेन सेटिंग्स के वो चेंज कर देता है, लेकिन पूरा ये सेम ही है, बस यहाँ पे जो है नेम चेंज हो चुका है बाकी थोड़ा सा। बाकी फिर आर्टवर्क मीडिया पहले से था, लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें तो हाइड टाइटल जो कि दिया गया है, यानी कि टाइल्स के जो टाइटल हैं उनको हाइड कर पाओगे तो ये न्यू मिल जाता है। वर्टिकल लेआउट आप कर पाओगे तो सारे आइकन वाइकन सब सेंटर में आ जाते हैं, टेक्स्ट भी इसके जो टाइल्स टाइटल हैं वो भी सेंटर में ही आ जाते हैं। तो इस तरीके से है। नीचे फिर आपको कॉलम की सेटिंग्स मिल जाती है, कॉलम एंड रो की जैसे कि मिल जाती है यहाँ पे लैंडस्केप एंड पोर्ट्रेट की तो न्यू है। और फिर नीचे में यहाँ पे डाटा यूजेस आपको मिल ही जाता है, तो यहाँ से आप इनेबल कर लेना, इस जगह शो करने वाला है। और यहाँ पे एक चीज़ और है कि आपका अगर आप नीचे आते हो तो यहाँ पे मटेरियल डिसमिस बटन ये सब आपको मिलेगा। लॉक स्क्रीन में बिल्कुल भी चेंज वैसे तो नहीं मिलता है, लॉक स्क्रीन क्लॉक स्टाइल आपको पहले की तरह मिलता है। लॉक स्क्रीन में ए टू जेड जो सेटिंग्स आपको पूरी मिलती है, लॉक स्क्रीन के जितनी भी सेटिंग्स वो आपको पूरी की पूरी सेम मिल जाती हैं। तो इसके अंदर आपको कोई भी फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा, पूरी सेटिंग्स आपको वही पहले वाली। हालांकि रिपल इफेक्ट आप ऑफ कर देना ताकि आपके फिंगरप्रिंट का एनिमेशन ऑफ हो जाए।
फिर यहाँ पे हम चले स्टेटस बार में, तो यहाँ पे ट्रैफिक इंडिकेटर हमारा अच्छे से काम कर रहा है, कस्टम लोगो ये सब आपको मिल ही जाता है। एंड यहाँ पे वोल्ट आइकन या जो है स्लाइड करके आप चेंज कर पाओगे तो कुछ इस तरीके से मिलता है। स्टेटस बार पैडिंग भी आप कंट्रोल कर पाओगे राइट एंड लेफ्ट साइड, तो ये भी यहाँ पे ऐड किया गया न्यू जो कि मिलता है। एंड बैटरी स्टाइल हमें न्यू मिल जाता है, जो कि पहले पाँच से छः से रहते थे, लेकिन यहाँ पे अभी देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाते थे। ये कुछ चेंजेस हैं जो कि थोड़े बहुत आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। जेस्चर के अंदर अगर हम चलते हैं तो यहाँ पे तो बाहर बिल्कुल भी चेंज नहीं है। वहीं सिस्टम सेटिंग्स में चलते हैं तो यहाँ पे भी वैसे आपका सिस्टम नेविगेशन अभी शो नहीं कर रहा, आगे मैं आपको बताऊँगा उसके बारे में। बाकी यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी आपको कोई चेंज नहीं मिलता है, ये सब भी आपको पहले जैसा है। स्क्रीनशॉट में लेंस डिलीट ये सब आपको मिल जाएगा, जो कि अच्छे से काम कर रहा है। Double tap to check phone ये सब काम करता है, इनमें दिक्कत नहीं आने वाली। वही मिस के अंदर चलते हैं, मिसलेनियस के अंदर में, तो यहाँ पर जो है आपको थोड़ा चेंज मिलने वाला है, जैसे कि रीटीकर। अगर आप यहाँ पे टीकर देखोगे तो ये जो है हमें न्यू मिल जाता है इसके अंदर में, पहले ये नहीं मिलता था इस जगह पे। और थोड़ा सा नीचे आने के बाद जो है यहाँ पे जो है स्ट्रिक्ट स्टैंड बाय पॉलिसी मिल जाती है बैटरी के लिए, साथ साथ बैकग्राउंड टास्क फ्रीजर ये भी न्यू मिलेगा, सेंसर ब्लॉक पर पैकेज ये भी न्यू मिल जाता है, और स्मार्ट पिक्सल ये भी हमें यहाँ पे न्यू देखने को इसके अंदर में मिल जाता है। फिर गेम स्पेस आपका पहले जैसा है, इसमें ऐसा कोई चेंज नहीं मिलता। इसके बाकी अपडेट जो है वो आगे मैं आपको गेम में बताऊंगा। हाइड ऐप्स मिल जाते हैं जिसमें आपको सिस्टम एप्लीकेशन शो कर जाएंगे, यहाँ पे वर्किंग है। एंड ये सारी चीज़ें आपकी पहले वाले जितने भी ऑप्शन आपको मिल रहे हैं। हालांकि यहाँ पे जो है आपको नेविगेशन बार यहाँ से इनेबल करना पड़ेगा, तब आपको जेस्चर के अंदर जाना पड़ेगा, वहाँ पे शो करेगा। तो यहाँ से हम इनेबल करते हैं नेविगेशन बार, जैसे ही इनेबल करते हैं जेस्चर हमारा इनेबल हुआ पड़ा है बाय डिफॉल्ट, जैसे कि तो इनेबल हो चुका है। अब हमें जेस्चर में जाना होगा और यहाँ पे इसके सिस्टम सेटिंग्स में अब यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन शो करने लग गया है। तो इसके अंदर जैसे ही हम आएंगे तो यहाँ से जो है अभी जेस्चर सेलेक्ट है, तो यहाँ पे न्यू की अगर बात करें तो यहाँ पे बैक जेस्चर को जो एनिमेशन है वो हमें न्यू मिल जाता है। बाकी पिल एंड रेडियस आप कंट्रोल कर पाओगे, लेकिन ये जो बैक जेस्चर एनिमेशन है ये आपको न्यू देखने को मिलता है। बाकी जेस्चर फुल वर्किंग है, बस वहाँ से इनेबल करना होता है। और इन डिस्प्ले जैसे कि नेविगेशन बटन ये भी बिल्कुल आपका वर्किंग है और काफ़ी अच्छे तरीके से काम भी कर रहा है, काफ़ी लाइट से ही लैग मिलते हैं। तो इस तरीके से आप इनेबल कर पाओगे इसके अंदर में जेस्चर, जो कि मिसलेनियस के अंदर आपको नेविगेशन बार देखने को मिल जाता है, जिसको आपको इनेबल करना होता है ऑन स्क्रीन नेविगेशन बार को, तब आपका ये इनेबल होता है। फिर नीचे में आपको यहाँ पे हार्डवेयर बटन को भी डिसेबल करने के लिए मिल जाता है, और जो हमारे बटन लाइट है, हार्डवेयर बटन लाइट है, ये भी बिल्कुल इसके अंदर वर्किंग रहने वाला है। तो आप यहाँ पे ब्राइटनेस लेवल या फिर बैकलाइट का जो टाइम आउट है वो आप अपने हिसाब से सेट कर पाओगे। बाकी फिर लॉन्ग प्रेस एक्शन ये सब जो है आपको मिल ही जाता है इसके अंदर में ये सारी चीज़ें। पावर मेनू तो आपको नॉर्मल मिल ही जाता है यहाँ पे सिंपल सा, जैसे कि हमेशा मिलता था उसी तरीके से यहाँ पे भी देखने को मिल जाता है। और अब हम यहाँ पे चलते हैं बाहर में, तो यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ डिस्प्ले के बारे में, तो डिस्प्ले में भी वैसे लॉक स्क्रीन में आ जाते हो, डबल लाइन क्लोक ये सब आपको मिल ही जाता है, लेकिन यहाँ पे ऑलवेज शो टाइम इन्फो मिल जाता है जो कि काम कर अच्छे तरीके से।
फिर नीचे आने पे लाइव डिस्प्ले है, ऑटो रोटेशन है जो कि काम कर रहा है। एंड यहीं पे टैप टू बैक हमारा वर्किंग मिल जाता है। यहीं पे जो है आपको टॉर्च की भी सेटिंग्स मिल जाती है, इसमें येलो या फिर वाइट टॉर्च को आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हो। एंड वॉलपेपर स्टाइल मिल जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पे वॉलपेपर जैसे कि Spark OS के ये सभी वॉलपेपर मिल ही जाते हैं इसके अंदर में। उसी तरीके से नीचे थीम्ड आइकन भी है जो कि अच्छे तरीके से काम कर रहा है, तो यहाँ पे आपको दिक्कत नहीं होती। Basic colour and wallpaper colour आपको मिल जाएगा। फिर यहाँ पे ऐप्स के अंदर चले तो ऐप्स के अंदर सबसे पहले मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ऐप्स दिखा दूँ तो इसके अंदर जो लॉन्चर है अब आपको जो है स्पार्क लॉन्चर मिल जाता है, जिसमें आइकन की सेटिंग सबसे पहले तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। आइकन आप चाहो थर्ड पार्टी भी यूज़ कर सकते हो इसके अंदर में, आराम से प्ले स्टोर से भी डाउनलोड करके। एंड फिर होम स्क्रीन के अंदर अगर हम चलते हैं तो यहाँ पे डार्क स्टेटस बार हो गया, लॉक लेआउट मिल जाता है, डबल टैप टू स्लीप हो गया, and show hot seat background मिल जाता है, यानी कि जो डॉक आपको मिलता है होम स्क्रीन पे यहाँ पे नीचे उस पर आपको बैकग्राउंड एक आपको देखने को मिल जाता है। इस तरीके से जो है आप हॉट सीट बैकग्राउंड जो है इनेबल करोगे तो ये आपको शो करने लग जाएगा, डॉक पे आपके शो करता है। फिर यहीं पे जो है आपको नीचे जो है सर्च बार की सेटिंग्स मिल जाती है, इसमें थीम्ड आइकन आप सर्च बार पे भी इनेबल कर पाओगे। ऐप ड्रॉयर मिल जाता है, ड्रॉयर थीम्ड आइकन मिल जाएगा जो कि सभी आइकन्स पे अप्लाई हो जाता है सपोर्टेड पे। रो हाइड मिल जाता है जो कि आप ऐप ड्रॉयर के जो सभी आइकन्स के हाइट है वो एडजस्ट कर पाओगे। रिसेंट पे जाते हो तो यहाँ पे जो है सबसे पहले तो इन्फो आप देख सकते हो, जो कि हमारी मेमोरी यहाँ पे शो करती है। रैम की बात करें तो वो शो कर रहा है कितना है खाली, कितना टोटल है। ग्रेड स्टाइल अगर आप रिसेंट करना चाहो वो भी इनेबल कर पाओगे यहीं से। बैकग्राउंड ओपेसिटी को भी कंट्रोल कर पाओगे और यहाँ पे जो है ये सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं। लेंस भी आप चाहो तो इनेबल कर सकते हो अपने रिसेंट के अंदर में। फिर यहाँ पे मिसलिनियस आता है जिसमें टास्क बार ये सब पहले ही ऑलरेडी आपको बता रखे हैं, तो ये सब आपको सेम टास्क बार मिलेगा पहले की तरह ही, यहाँ पे ऐसा कुछ चेंज नहीं है। और इसके अंदर जो हमारा गेम स्पेस है यहाँ पे भी देखने को मिल जाएगा। और असिस्टेंट इसके अंदर आपका वर्किंग है, यानी कि आप ओके गूगल यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ये चीज़ आपको मिल जाती है इसके अंदर में। फिर नोटिफिकेशन सेम है। बैटरी की अगर बात करें तो ये भी आपको ऑलमोस्ट सिमिलर ही मिल जाता है। बैटरी इसके अंदर भी जो है यहाँ पे मिल जाएगी यूजेस ये सब। बैटरी यूजेस 24 आवर तक का भी आप इनेबल कर पाओगे, बाकी तो सिमिलर आपको पूरा मिलता है यहाँ पे। वहीं बैटरी बैकअप की अगर हम बात करें तो टू आवर फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद 84 परसेंट बैटरी हमें मिली है। वहीं उस टाइम जब किया था तो उसकी अगर बात करें तो 82 परसेंट मिला था, जो कि उसके मुकाबले दो परसेंट यानी कि हल्का फुल्का फ़र्क है। बाकी फिर साउंड एंड वाइब्रेशन में चलते हैं तो यहाँ पे भी ऑलमोस्ट आपको सिमिलर सेटिंग्स मिल जाती है, ऐसा कुछ चेंज नहीं मिलता है। वाइब्रेशन एंड हैप्टिक दिया ही गया है। बाकी अगर आप अपने फ़ोन को वाइब्रेट मोड पे डालते हो तो उसके आइकन को आप ऑन ऑफ करने के लिए आपको ऑप्शन दिया गया ये वाला, तो आप इसे जो है यहाँ पे इनेबल करोगे तो शो करेगा, डिसेबल कर दोगे तो आपका वाइब्रेट मोड वाला जो अगर आप इनेबल करते हो तो शो नहीं करेगा आइकन। एंड टच वाइब्रेशन पर ऐप वॉल्यूम कंट्रोल ये सब आपको मिल ही जाता है यहाँ पे। नीचे इनकॉल वाइब्रेशन है, डायरेक्ट साउंड भी दिया गया है। हालांकि डायरेक्ट साउंड जो है मैं ट्राई किया बट ये है मेरे यहाँ मेरे पे काम नहीं किया है, चेक किया था। अगर आपका काम करता है तो कमेंट करके बता दीजिएगा। ऑडियो एम्पलीफिकेशन ज़रूर ये वर्किंग मिल जाता है, यहाँ दिक्कत नहीं है।
फिर हम सिक्योरिटी की तरफ चलते हैं तो इसके अंदर हमारा जो है ऐप लॉक देखने को मिल जाएगा। तो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ कि ऐप लॉक के अंदर हमें किस तरीके से देखने को मिलता है सिस्टम एप्लीकेशन। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सपोर्टेड है सिस्टम एप्लीकेशन। और फिर सेटिंग्स आपको नॉर्मल ही देखने को मिल जाती है, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। रोम आपको बाय डिफ़ॉल्ट नॉट इनक्रिप्टेड यानी कि डिक्रिप्टेड देखने को मिल जाता है। और फिर हमारा जो यहाँ पे फिंगरप्रिंट है कुछ इस तरीके से काम कर रहा है। तो मैं जैसे कि बताया एनिमेशन ऑफ रखना ज़्यादा बेटर रहेगा नोट फोर में। एंड जो फेस अनलॉक है ये भी अच्छे तरीके से यहाँ पे काम कर रहा है। तो हालांकि फिंगरप्रिंट एंड जो हमारा यहाँ पे फेस अनलॉक है दोनों अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं, इनमें तो कोई भी दिक्कत नहीं मिल रही है, आप अच्छे से यूज़ कर सकते हो। फिर नीचे हमारा मिलने वाला है यहाँ पे डिजिटल वेलबींग, जिसमें सारी एक्टिविटीज़ आपकी देखने को मिल जाती है। और यहीं पे नीचे सिस्टम दिया गया है जिसमें जो है जेस्चर का ऑप्शन है जो कि ऑलरेडी आपको दिखाई चुका हूँ ये वाला सेक्शन, इसके स्पार्क्स जो कि सेटिंग्स मिलती है फायरवर्क्स वाली वहाँ पे। एंड अब हम बात करें यहाँ पे गूगल डिस्कवर की, तो ये अच्छे से काम कर रहा है। और स्टेटस बार यहाँ, तो इन दोनों में ही जो है हल्के फुल्के आपको लैग मिलते हैं। आप देखोगे तो यहाँ पे जो है आपका इंटरनेट वाले पे भी टैप करते थे, एनिमेशन लैग जो मिलता था वो ऐसा नहीं है अभी, काफ़ी कम है, काफ़ी लाइट है या फिर बिल्कुल देखने को ही नहीं मिलता कभी कभार, तो काफ़ी लाइट है। हालांकि टाइल्स में आपको ऐसा कुछ भी चेंज नहीं मिलता, टाइल बिल्कुल सिमिलर आपको वही पहले की तरह ही मिल जाती। तो यहाँ आपको चेंज नहीं मिलने वाला टाइल्स में। हाँ, स्क्रीन रिकॉर्डिंग में ज़रूर यहाँ पे स्किप टाइमर देखने को मिल जाता है, लेटेस्ट एक ऑप्शन है जो कि स्टार्ट हो जाता है इंस्टेंट, आपका थ्री सेकंड के टाइमर को स्किप कर देता है। और यहाँ पे ज़रूर आपको थोड़ा फ़र्क देखने को मिल जाता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग में कि इनेबल करने के बाद थोड़ा सा लैग बढ़ता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट होने के बाद में, तो ये चीज़ थोड़ा सा आपको देखने को मिलेगा। बाकी नॉर्मली आपको ना के बराबर मिलता है, लेकिन स्टार्ट करने के बाद थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है। और यहाँ पे परसेंटेज भी वॉल्यूम पैनल में आपको मिल जाता है और एक्सपेंड भी कुछ इस तरीके से होता है जो कि लेटेस्ट है अभी फ़िलहाल ये। एंड ऐप ओपनिंग आपके यहाँ पे ये थोड़ी सी जो है कुछ कुछ एप्लीकेशन पे हल्का डिले मिलता है। बाकी प्ले स्टोर आप देख ही सकते हो किस तरीके से ओपन हुआ है, तो उतना भी ज़्यादा फ़र्क आपको यहाँ पे नहीं पड़ेगा क्योंकि अच्छे तरीके से ओपन हो जा रहा है, स्मूथ है। और रिसेंट पे भी एनिमेशन आप देख सकते हो, ये भी जो है थोड़ा सा चेंज हुआ है पहले से। बाकी के ऑप्शन आपको रिसेंट पे ये सारे आपको मिल ही जाते हैं, स्प्लिट स्क्रीन या फिर ये सारी चीज़ें आप यूज़ यहाँ पे कर पाओगे जैसे कि पहले यूज़ करते थे उसी तरीके से इनमें दिक्कत नहीं मिलती है, अच्छे से काम कर रहे हैं। एंड कॉलिंग के अंदर में हमारा वैसे वॉल्टी काम करे, कैरियर वीडियो कॉल का बग रहेगा, ब्लूटूथ ऑडियो मीडियम कॉलिंग दोनों पे ही काम करे, बट पिछले में जो है ऑफिशियल जो था उसके अंदर कॉलिंग का प्रॉब्लम था, बट यहाँ पे दोनों पे ही आराम से काम कर रहा, दोनों पे यूज़ कर पाओगे। ब्लूटूथ ऑडियो कॉल रिकॉर्डिंग भी काम करता बट अलर्ट कर देता है। बाकी फिर यहाँ पे अगर हम बात करें कैमरे के बारे में तो बाय डिफॉल्ट इसके अंदर में ग्राफीन ओएस वाला कैमरा देखने को मिल जाता है। इसके अंदर में जी कैम भी अच्छे तरीके से काम करता है। बाकी एफएम का प्रॉब्लम रहेगा, जैसे कि फेल्ड वाला ऑपरेशन फेल्ड इस तरीके से बताता है, तो ये चीज़ रहेगा। गेम स्पेस ऐप ड्रॉयर पर भी मिल जाता है। और गूगल फोटो की अगर हम बात करें तो इसके अंदर भी हमें अनलिमिटेड स्टोरेज देखने को यहाँ पे मिल जाता है। और प्ले स्टोर इसके अंदर में बिल्कुल सर्टिफाइड आता है, तो बाय डिफॉल्ट सेफ्टी नेट पास रहेगा, पहले की तरह वैसे ये तो है। तो यहाँ पे सेफ्टी नेट पास है तो बैंकिंग ऐप आप विदाउट रूट भी आराम से यहाँ पे यूज़ कर पाओगे, उसमें आपको दिक्कत नहीं होगी। और यहाँ पे जो हमारा विजेट्स है ये भी फिलहाल लेटेस्ट मिलता है, तो ये सारी चीज़ें मिल जाएगी। और ऐसे रोम जैसे कि आपको ये जी एप्स इंक्लूड के साथ देखने को मिलता है, तो यहाँ पे सारी चीज़ें आपको लेटेस्ट ही देखने को मिल जाती हैं। अब एंटूटू स्कोर ही देखें तो one lakh three thousand nine hundred ninety हमें मिल जाता है। वहीं पिछले की अगर बात करें जब लास्ट रिव्यू किया था तो वन लाख वन थाउजेंड देखने को मिला था, जो कि सिमिलर एंटूटू स्कोर है। और इसके अंदर हमारा जो गेम स्पेस है, अब इसका इंटरफेस देखोगे जैसे बताया था ये ज़रूर चेंज हुआ है। यहाँ पे बैटरी मिल जाएगी, टाइम है, डेट, सारी चीज़ें, मेमोरी कितनी बची हुई है, हमारा जो रैम है वो सब कितना बचा वो सब मिल जाएगा। जेस्चर लॉक कर सकते हो, एफ पी एस इन्फो ये सब आपको मिल ही जाता है। फिर यहाँ पे अगर हम ग्राफिक की तरफ चलते हैं तो ग्राफिक हमें यहाँ पे जो है स्मूथ पे हाई मिलता है, बैलेंस पे मीडियम तक मिलने वाला है। तो हम इसके अंदर जो है स्मूथ एंड हाई पे खेलेंगे। और अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूँ कि परफॉर्मेंस कैसी रहने वाली है इसके अंदर में, तो गेमिंग परफॉर्मेंस वैसे आपको यहाँ पे ठीक ठाक मिलने वाली, यानी कि ना ही ज़्यादा बेटर आपको मिलती है ना ही ख़राब कैटेगरी में देखने को मिलने वाली है। बैलेंस पे रहने वाली आपकी जो यहाँ पे गेमिंग परफॉर्मेंस है वो आपको ज़रूर बैलेंस में मिल जाती है। यहाँ पे यूआई के अंदर जो है काफ़ी हल्के लैग्स देखने को मिल जाते हैं, हैवी वाला लैग कहीं पे भी ऐसा देखने को नहीं मिला है। और गेमिंग जैसे कि आपको बताया इसके अंदर में कि ज़्यादा बेटर भी नहीं रहने वाली है। तो अगर आप यहाँ पे गेमिंग करते हो थोड़े बहुत दिक्कत ज़रूर आपको क्लासिक मैच के अंदर होंगे, क्योंकि टीडीएम के अंदर भी काफ़ी हल्के फुल्के फ़र्क आपको देखने को मिल जाते हैं लैगिंग का। तो ये चीज़ आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। लेकिन एनिमेशन जो है आपको थोड़ा सा ठीक ठाक मिल जाता है, उतना ज़्यादा भी दिक्कत यहाँ पे एनिमेशन पे आपको नहीं मिलता है। तो ये सारी चीज़ें थी जो कि हमें इसके अंदर मिल जाता है। बाकी क्या वर्किंग था यार क्या नहीं था वो सब आपको जैसे कि बता ही दिया, क्या न्यू आया है। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.